नमस्कार विद्यार्थी मित्रों, मेरे YouTube channel study with PankajNadiya में आप सबका स्वागत है। विद्यार्थी मित्रों, इससे पहले के वीडियो में हम कक्षा छः की तीसरी इकाई Samajhdar Nanhi के बारे में सीखे थे। आज हम उसी इकाई Samajhdar Nanhi के अभ्यास एवं Svadhyay के बारे में बात करेंगे। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो। अभ्यास। निम्नलिखित वाक्य किसने किससे कहा और क्यों, बताइए। पहला, माँ मैं उसकी गंदी आदत छुड़ाकर रहूंगी। तो यह वाक्य किसने कहा है और किससे कहा है और क्यों कहा है, ये तीनों हमें लिखना है। तो माँ मैं उसकी गंदी आदत छुड़ाकर रहूंगी, यह वाक्य कौन बोलता है? नन्ही बतख बोलती है, अपनी माँ से कहती है। क्यों? क्योंकि उसकी माँ उसे कहती है कि बेटी, बिच्छू जो है वो अपनी गंदी आदत का गुलाम है, वो कभी अपना स्वभाव नहीं छोड़ सकता। दूसरा, क्या करूं, डंक मारना मेरा स्वभाव है। तो बिच्छू कहता है, नन्ही से कहता है। क्यों कहता है? क्योंकि नन्ही उसे कहती है कि क्यों बिच्छू भाई तुमने मुझे डंक क्यों मारा, तो उसका उत्तर देने के लिए वह उद्धताई से इस तरह कहता है। तीसरा, तुम यह गंदी आदत छोड़ दो, नहीं तो मुसीबत में कोई तुम्हारी मदद नहीं करेगा। तो यह वाक्य नन्ही बतख बोलती है, बिच्छू से कहती है, क्योंकि बिच्छू उसे उसके मदद करने के बावजूद भी डंक मार देता है। भलाई करना मेरा स्वभाव है, यह वाक्य नन्ही बतख बोलती है, बिच्छू से कहती है। क्यों कहती है? क्योंकि जब बिच्छू उसे पूछता है कि नन्ही बहन, मैंने तुम्हें विश्वास, मैंने तुम्हारे साथ विश्वासघात किया, फिर भी तुमने मुझे क्यों बचाया, तो उसका उत्तर देने के लिए वह भलाई करना मेरा स्वभाव है कहती है। पांचवा, मैं वचन देता हूं कि अब मैं किसी निर्दोष जीव को डंक नहीं मारूंगा। बिच्छू कहता है और नन्ही से कहता है, क्योंकि नन्ही जब उसे कहती है कि तुम्हारा काम डंक मारना है और मेरा काम भलाई करना है, इसलिए मैं भलाई करूंगी। देखते हैं कौन जीतता है। तो बिच्छू को शर्म आती है और वो पछताता है और उसके बाद ये कहता है। प्रश्न दो, यदि तुम नन्ही की जगह होते तो बिच्छू के साथ कैसा बर्ताव करते, सोच कर कहिए। तो ये आप खुद अपना विचार रख सकते हो, आप किस तरह से इसका उत्तर लिखना चाहे। जैसे कि यदि मैं बिच्छू, अरे सॉरी, मैं नन्ही की जगह होता तो मैं बिच्छू के साथ अच्छा बर्ताव करता, बिच्छू के साथ जैसा नन्ही ने किया वैसा ही बर्ताव करता और उसे सुधारने का प्रयत्न करता। आपको अपने हिसाब से उसका उत्तर लिखना है। Svadhyay.
यहाँ पर हमें क्यूआर कोड दिया हुआ है, उसे स्कैन करके भी आप इसके लिए उत्तर या जो भी इसकी डिटेल्स है वो प्राप्त कर सकते हैं। देखते हैं Svadhyay के प्रश्न। प्रश्न एक, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। पहला प्रश्न, नन्ही कौन थी? तो नन्ही बतख थी। बिच्छू कहाँ फंस गया था? बिच्छू दलदल में फंस गया था। बिच्छू को क्यों पछतावा हुआ? बिच्छू बिच्छू को पछतावा इसलिए हुआ क्योंकि उसने बार बार नन्ही को डंक मारना चाहा, जबकि नन्ही ने उसे बचाया था, उसके जीवन दान दिया था उसे, फिर भी वो उसे बचाती है। और जब नन्ही उसे कहती है कि तुम्हारा काम डंक मारना है और मेरा काम बचाना है, मैं बार बार अपना काम बचाने का करती रहूँगी, मैं अपना भलाई करने का काम, अपना स्वभाव क्यों छोड़ दूँ, तब बिच्छू को अपने किए पर शर्म आती है और वह पछताता है। नन्ही ने क्या निश्चय किया? नन्ही ने बिच्छू की बुरी आदत, डंक मारने की बुरी आदत छुड़वाने का निश्चय किया। नन्ही ने बिच्छू को क्यों बचाया? तो इसके उत्तर दो प्रकार से लिख सकते हैं। नन्ही ने बिच्छू को इसलिए बचाया क्योंकि बिच्छू दलदल में फंस गया था, और दूसरी बार क्यों बचाया इसके बारे में लिखना हो तो नन्ही ने बिच्छू को इसलिए बचाया क्योंकि बिच्छू ने उसे बचाने के लिए विनती की थी और नन्ही अपने भलाई के स्वभाव को छोड़ना नहीं चाहती थी, भलाई करना उसका स्वभाव था, इसलिए उसने उसे बचाया। एक वाक्य में लिखना हो तो भी लिख सकते हैं कि नन्ही का स्वभाव भलाई करना था, दूसरों को बचाना था, इसलिए उसने बिच्छू को बचाया। बिच्छू के स्वभाव के बारे में माँ ने नन्ही से क्या कहा? तो बिच्छू के स्वभाव के बारे में माँ ने नन्ही से कहा कि उसका स्वभाव डंक मारना है, वो कभी अपनी बुरी आदत को नहीं छोड़ सकता। प्रश्न सात, नन्ही ने अपने स्वभाव के बारे में क्या कहा? नन्ही ने अपने स्वभाव के बारे में कहा कि मेरा स्वभाव भलाई करना है, मुसीबत में पड़े हर एक को बचाना मेरा स्वभाव है, और मैं दूसरे से या दूसरे किसी से बदला लेने के लिए अपना स्वभाव क्यों छोड़ दूं। प्रश्न दो, घटनाओं को सही क्रम में रखिए। यहाँ पर हमें घटना के उसको आ, कहानी के क्रम में जिस प्रकार घटना घटी उस क्रम में लिखना है। यहाँ जो बॉक्स दिया है उसके अंदर हमें घटनाक्रम लिखना है। पहले हम सारे घटनाएं या सारे वाक्य पढ़ लेते हैं। नन्ही बिच्छू की आवाज़ सुनकर दौड़ती आ गई। नन्ही अपनी माँ के पास चली गई। नन्ही ने बिच्छू को दलदल से निकालकर सूखे स्थान पर रख दिया। नन्ही ने बिच्छू को दलदल में फंसा हुआ देखा और बिच्छू ने नन्ही को डंक मार दिया। तो सबसे पहले आएगा नन्ही ने बिच्छू को दलदल में फंसा हुआ देखा, तो यहाँ पर हमें लिखना है एक नंबर। उसके बाद नन्ही ने बिच्छू को दलदल से निकालकर सूखे स्थान पर रख दिया, तो यहाँ आएगा दो नंबर। फिर आएगा बिच्छू ने नन्ही को डंक मार दिया।
उसके बाद नन्ही अपनी माँ के पास चली जाती है, तो यहाँ पर चार नंबर आएगा ये। और पाँच नंबर में नन्ही बिच्छू की आवाज़ सुनकर दौड़ती आ गई। जब बिच्छू फिर से फंस जाता है तब नन्ही आती है। तो इस प्रकार से हमें घटना के क्रम लिखने हैं। उत्तर लिखते वक्त इस प्रकार जो क्रम है उस प्रकार से हमें उसके वाक्य लिखने हैं। प्रश्न तीन, इकाई में से पांच संज्ञा शब्द ढूंढिए और उनका वाक्य प्रयोग कीजिए। यहाँ पर हमें इस पाठ में से, इस कहानी में से पांच संज्ञा शब्द ढूंढने हैं। संज्ञा शब्द यानी कोई नाम, किसी भी व्यक्ति, वस्तु, स्थान, जगह के नाम को संज्ञा कहा जाता है। जैसे कि बिच्छू, एक उदाहरण दिया है, तो बिच्छू दलदल में फंस गया था। अब हमें इकाई में से ही ढूंढने हैं। तो दूसरा आएगा नन्ही, नन्ही एक बतख थी, नन्ही तट पर आई। फिर है माँ, ओके, तो माँ पर से आप वाक्य बना सकते हो कि माँ हमें बहुत प्यार करती है। और भी बहुत सारे, जैसे कोई भी शब्द आप ले सकते हो। नदी, नदी भी एक यह किनारा, सॉरी, यहाँ पर इस कहानी में से हमें लिखना है। दलदल, तो दलदल भी एक नाम है, तो बिच्छू दलदल में फंसा था, तो दलदल बहुत चिपचिपा होता है, इस प्रकार आप लिख सकते हो। फिर नन्ही और बतख अलग अलग शब्द है, तो नन्ही का एक वाक्य बना सकते हो, बतख का दूसरा वाक्य बना सकते हैं। गुलाम, गुलाम भी एक संज्ञा है, तो गुलाम के बारे में आप वाक्य बना सकते हैं। हाँ, ओके, गुलामों को अच्छी तरह का खाना नहीं दिया जाता है। प्राण, ये भी एक संज्ञा है। और पानी, पानी संज्ञा है, पानी के बिना हम जी नहीं सकते, इस प्रकार से आप वाक्य बना सकते हैं। धारा, ये भी एक संज्ञा है। तो बहुत सारे संज्ञा शब्द इस कहानी के अंदर है जिसे आपको ढूंढना है और उसका वाक्य बनाना है। आप अपने हिसाब से अलग-अलग वाक्य बना सकते हैं। प्रश्न चार, इकाई में प्रयुक्त मुहावरे में से किन्हीं तीन मुहावरों को रेखांकित कीजिए और उनका अर्थ देकर वाक्य में प्रयोग कीजिए। तो इकाई में जो मुहावरे दिए गए हैं उनमें से किन्हीं तीन को आप रेखांकित करेंगे, यानी कि उसके नीचे रेखा करेंगे और फिर उसका वाक्य बनाएंगे। जैसे कि यहाँ पर मुहावरे दिए, अनसुनी करना, आदत का गुलाम होना आदि। थिरकने लगना, तो ये ये हो गया थिरकने लगना। नन्ही प्रसन्न होकर थिरकने लगी, तो वाक्य यहीं से आप लिख सकते हो। मुझे नई साइकिल मिल गई तो मैं खुश होकर थिरकने लगा, इस प्रकार का वाक्य भी आप लिख सकते हो। और भी बहुत सारे मुहावरे हैं। शर्म से पानी पानी हो जाना, शर्म से पानी पानी हो गया, तो इसका वाक्य भी बना सकते हैं। मन डोलना, आदत का गुलाम होना, ओके, यहाँ पर है आदत का गुलाम होना। तो ये सारे मुहावरे हैं, इनका हमें वाक्य प्रयोग करना है। आप अपने हिसाब से वाक्य बना सकते हैं और इसका अर्थ भी देना है तो अर्थ यहाँ पर हमें मिल जाएंगे। मुहावरों के अर्थ यहाँ पर है, आदत का गुलाम होना, वचन देना, जीवन दान देना। इनमें से केवल तीन मुहावरे आपको रेखांकित करने हैं, उनका अर्थ देना है और वाक्य में प्रयोग करना है। प्रश्न पाँच, निम्नलिखित शब्दों के समानार्थी शब्द खोजकर उनका वाक्य में प्रयोग कीजिए। जो शब्द दिया गया है उसका समानार्थी शब्द खोजना है और उसका वाक्य प्रयोग करना है। जैसे कि स्थान, तो जगह, इस जगह पर बहुत बड़ा, इस जगह पर बहुत बड़ी कंपनी लगने वाली है, फैक्ट्री बनने वाली है। स्वभाव, प्रकृति, अच्छी प्रकृति के लोग बहुत कम मिलते हैं। मुसीबत, समस्या, समस्या आने पर हमें घबराना नहीं चाहिए। प्रसन्न, खुश, वह खुश होकर नाचने लगा। थिरकना, नाचना, नन्ही खुश होकर थिरकने लगी। तो इस प्रकार से आपको वाक्य बनाने हैं समानार्थी शब्द देकर। प्रश्न छः, निम्नलिखित शब्दों को शब्दकोश के क्रम में लिखिए। शब्दकोश के क्रम में लिखना है, यहाँ पर हमें कौन सा क्रम आएगा ये लिखना है। तो बिच्छू, नदी, शैतानी, डंक और मुसीबत, पांच शब्द दिए हुए। शब्दकोश के क्रम के हिसाब से सबसे पहले आएगा डंक, ओके, तो इसका नंबर लिखेंगे एक। उसके बाद आता है नदी, तो इसका नंबर लिखेंगे दो। उसके बाद तीन बिच्छू, फिर आएगा मुसीबत और उसके बाद अंत में शैतानी। तो इस प्रकार से आपको शब्दकोश के क्रम में शब्द लिखने हैं। सबसे पहले डंक लिखना है, उसके बाद नदी, फिर बिच्छू, फिर मुसीबत और फिर शैतानी। नीचे दिए गए प्रश्न सात, नीचे दिए गए चित्रों को देखकर दो दो वाक्य लिखिए और कहानी बनाइए। तो यहाँ पर चित्र दिए हुए दो दो वाक्य लिखने हैं और कहानी बनानी है। तो हम सबसे पहले पहला चित्र देखेंगे। पहला चित्र है, उसमें एक पेड़ है, पेड़ के ऊपर एक पंछी जो कि एक कबूतर जैसा दिखता है, यानी कि कबूतर है, और नीचे एक नदी बह रही है जिसके अंदर धारा में एक चींटी बह रही है। तो आप लिख सकते हो कि एक पेड़ था, पेड़ के ऊपर कबूतर रहता था और पेड़ के नीचे से नदी बहती थी, नदी के अंदर एक चींटी बह रही थी। दूसरा चित्र, दूसरे चित्र में कबूतर ने पेड़ से एक पत्ता तोड़ा और पत्ता ले जाकर चींटी के पास रख दिया। चींटी पत्ते पे चढ़ गई और कबूतर ने पत्ते को अपने चोंच में पकड़कर सूखे स्थान पर रख दिया। तो इस प्रकार से दूसरा चित्र है।
चित्र नंबर तीन, जिसके अंदर एक शिकारी आता है और कबूतर के ऊपर अपनी बंदूक से निशाना लगाता है और चींटी यह देख लेती है, वह वहाँ पर फटाफट आती है। चौथे चित्र में दिख रहा है कि चींटी शिकारी के पैर को काटती है, शिकारी का निशाना चूक जाता है और बंदूक की आवाज़ से कबूतर उड़ जाता है। इस प्रकार कबूतर के प्राण बच जाते हैं। और इस तरह से इस कहानी से हमें ये बोध भी मिलता है, सीख मिलती है कि अच्छे दोस्त एक दूसरे के काम आते हैं। प्रश्न आठ, नीचे दिए गए चित्र को देखकर बताइए कि इसके बाद क्या-क्या हुआ होगा। तो यहाँ पर चित्र दिया हुआ है, यहाँ पर एक 108 एम्बुलेंस है, गाड़ी है, दो कारों के बीच एक्सीडेंट हुआ है, यहाँ पर कोई इंसान गाड़ी के नीचे भी आ गया है, आग भी लग गई है, यहाँ मेडिकल टीम स्ट्रेचर लेकर आ रही है, फर्स्ट एड बॉक्स लेकर। तो इसके बाद क्या-क्या हुआ होगा ये हमें यहाँ पर इस जगह पर लिखना है। तो क्या-क्या हो सकता है? तो एक्सीडेंट होने के बाद एम्बुलेंस भी आ गई है, तो एम्बुलेंस आने के बाद जो मेडिकल टीम है उन्होंने जो लोग घायल हुए उनको तुरंत अस्पताल पहुंचाने की व्यवस्था की होगी और पुलिस को इन्फॉर्म किया होगा। आग लग गई है तो फिर फायर ब्रिगेड को भी इन्फॉर्म किया होगा, यानी कि उन्हें भी बताया होगा और वो लोग आकर आग बुझा देंगे। और जो लोग घायल है या जिनको ज़्यादा चोट आई है उन सबको हॉस्पिटल ले गए होंगे। ओके, तो इस प्रकार से आपको यहाँ पर लिखना है। प्रश्न नौ, निम्नलिखित वाक्यों में उचित विराम चिन्ह का प्रयोग करके वाक्य फिर से लिखिए। यहाँ पर हमें विराम चिन्हों का प्रयोग करना है, हम आगे विराम चिन्ह के बारे में सीख चुके हैं। तो ये वाक्य जो है, बिच्छू बोला नन्ही बहन आज तुम जीत गई, ये हमें ये सारे वाक्य हमें हमारी इकाई से ही मिल जाएंगे। तो बिच्छू बोला नन्ही बहन आज तुम जीत गई, तो ये वाक्य हमें यहाँ मिल जाएगा और उसी प्रकार से हमें विराम चिन्ह लगाने हैं। तो यहाँ पर है बिच्छू पछतावे से भर गया और बोला, तो यहाँ से बिच्छू बोला नन्ही बहन, बोला के बाद अल्प विराम और फिर अवतरण चिन्ह, नन्ही बहन, फिर उद्गार चिन्ह, आज तुम जीत गई, उसके बाद पूर्ण विराम। क्यों भाई तुमने मुझे डंक क्यों मारा, तो इसका भी उत्तर हमें मिल जाएगा कहानी में से ही। उसने बिच्छू से पूछा क्यों भाई तुमने मुझे डंक क्यों मारा, तो अवतरण चिन्ह दोहरे, मारा के बाद में प्रश्नार्थ चिन्ह। ओके, इस प्रकार से विराम चिन्ह लगाने हैं। बिच्छू भाई ठिठक क्यों गए, डंक मारो, तो इसका यहाँ से मिल जाएगा उत्तर।
बिच्छू भाई ठिठक क्यों गए, डंक मारो, तो यहाँ से ढूंढकर आपको विराम चिन्ह लगाने हैं। फिर है भलाई करना मेरा स्वभाव है, तो ये भी आपको कहानी में से मिल जाएगा, भलाई करना मेरा स्वभाव है। यहाँ पर है भलाई करना मेरा स्वभाव है, तो अवतरण चिन्ह के अंदर आएगा, पूर्ण विराम के बाद अवतरण चिन्ह पूर्ण करना है, इस प्रकार से लिखना है। और आखिर में बहन मुझे बचा लो, तो ये भी यहाँ से मिल जाएगा हमें। ये रहा बहन मुझे बचा लो, तो इस प्रकार से लिखना है। तो इस तरह से हमें इन सारे शब्दों में अवतरण चिन्ह लगाने हैं, सॉरी विराम चिन्ह लगाने हैं और वाक्य फिर से लिखने हैं। प्रश्न दस, निम्नलिखित परिच्छेद को पढ़कर उसके नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर लिखिए। देवताओं का अभिवादन करने के पश्चात ब्रह्मा जी ने उनसे कुशल मंगल पूछा। इस पर इंद्र बोले, पितामह हम वृत्रासुर से त्रस्त है, अपनी प्राण रक्षा करने करना हमारे लिए कठिन हो रहा है। असुर न केवल हमसे अधिक बलवान है अपितु चतुर भी अधिक है। हम एक शस्त्र बनाते हैं तो वे चार बना लेते हैं, हम उनसे पार नहीं पा सकते। कृपा कर वृत्रासुर से के विनाश का कोई उपाय बताइए। यहाँ पर दो प्रश्न दिए हुए। असुरों के बारे में इंद्र ने क्या कहा? तो असुरों के बारे में इंद्र ने कहा कि असुर हमसे अधिक बलवान ही नहीं लेकिन अधिक चतुर भी है। वे हम यदि यानी कि देवता एक शस्त्र बनाते हैं तो वे चार बना लेते हैं, उनसे पार पाना मुश्किल है और उनसे अपने प्राणों की रक्षा करना भी हमारे लिए कठिन हो रहा है। देवता ब्रह्मा जी के पास क्यों गए थे? तो देवता ब्रह्मा जी के पास वृत्रासुर से वृत्रासुर के विनाश का उपाय जानने के लिए गए थे। प्रश्न ग्यारह, नीचे दिए हुए वर्णों से पांच पांच शब्द बनाने, बिल्कुल सरल प्रश्न है। यहाँ वर्ण दिए हुए इनका उपयोग कर हमें पांच पांच शब्द बनाने हैं, लेकिन हिंदी में बनाने हैं, गुजराती का प्रयोग नहीं करना है। भ से भारत और भिंडी, इसके अलावा भैरव, भगवान, भाग्यवान, भाग्यवती वगैरह। व से वाल्मीकि, विजय, विनय, वारदात, विराजमान आदि शब्द है। र से राम, रवीना, रीना, राजभवन, राजघाट आदि। न से नदी, नयन, नैना और नयनपुर, और भी बहुत सारे शब्द आप बना सकते हैं अपने हिसाब से। ग पर से गणेश, गांव, गाय, गौ माता, इस तरह से पांच पांच शब्द आपको बनाने हैं। भाषा सज्जता, यहाँ पर एक चित्र दिया हुआ है, एक दादाजी है और एक लड़का है, बाकी सारे बच्चे जो खेल रहे हैं। तो चाचा है और ये लड़का है, शायद ये चाचा है और लड़के का नाम रामू है। पढ़ते हैं क्या है। चाचा कहते हैं, रामू ओ रामू, चुपचाप क्यों बैठे हो, खेलोगे नहीं? रामू कहता है, नहीं, मेरा मन खेलने में नहीं लगता, मैं बड़ा कलाकार बनना चाहता हूँ। तो यहाँ पर हमें ये जो शब्द है मैं, इसको ध्यान से देखना है, जो घाटे अक्षरों में दिया हुआ है। मैं बड़ा होकर कलाकार बनना चाहता हूँ या मैं बड़ा कलाकार बनना चाहता हूँ। चाचा कहते अरे हाँ, तुम तो चित्रकारी सीख रहे थे, तो इसे भी रेखांकित किया हुआ है, यानी कि अंडरलाइन है, इसके नीचे रेखा की हुई है। तो यहाँ पर तुम शब्द भी हम ध्यान से देखेंगे। रामू कहता है हाँ, लेकिन वह काम मुझे पसंद नहीं आया। तो यहाँ पर कौन सा शब्द है, वह। चाचा कहते हैं क्यों क्यों? रामू कहता है एक दिन मैंने, तो यहाँ पर मैंने शब्द है, डॉक्टर गोलीवाला की दीवार पर भैंस का चित्र बनाया था, उन्होंने माँ से मेरी शिकायत कर दी। चाचा कहते हैं अच्छा तो यह बात है। रामू कहता है चाचा जी आप चित्रकार कैसे बन गए? तो यहाँ पर आप शब्द दिया हुआ है। तो कौन से कौन से शब्द है, मैं, तुम, वह, मैंने, उन्होंने, आप। तो इस वार्तालाप में रामू के स्थान पर मैं, तुम, मैंने ऐसे शब्द प्रयोग हुए हैं। डॉक्टर गोलीवाला के स्थान पर उन्होंने तथा चाचा जी के स्थान पर आप शब्द प्रयुक्त हुआ है, जो कि एक सर्वनाम शब्द है। तो ये जो सारे शब्द है मैं, तुम, मैंने, उन्होंने और आप, ये सारे शब्द क्या है, सर्वनाम है। इस प्रकार संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त होने वाले शब्द को सर्वनाम कहा जाता है। जो शब्द संज्ञा के स्थान पर यानी कि नाम के स्थान पर प्रयुक्त होता है उसे हम सर्वनाम कहते हैं। बिल्कुल सरल भाषा में समझना है तो जो शब्द नाम की जगह आते हैं उन्हें सर्वनाम कहते हैं। जैसे कि रामू की जगह मैं, तुम, मैंने, डॉक्टर गोलीवाला की जगह उन्होंने और चाचा जी की जगह आप, तो ये सारे सर्वनाम है। पढ़िए और समझिए। आप कहाँ जा रहे हैं? दूसरा है दाल में कुछ पड़ा हुआ है। यहाँ पर जो घाटे शब्द है, जो अंडरलाइन किए हुए रेखांकित शब्द है, उसे देखना है और समझना है। चलो हम स्कूल चले, तो हम शब्द, मैं तो बहुत प्रतिभाशाली हूँ, मैं, आओ हम नदी पहाड़ खेलेंगे, हम, उसे तो बस हंसना आता है, उसे शब्द। तुम्हें मेरी कविताएं अच्छी लगी, मेरी।
वह अपने आप खड़ा होने लगा है, वह। तो उपर्युक्त वाक्यों में रेखांकित शब्द क्या है? सर्वनाम है। वाक्यों में इन शब्दों का उपयोग संज्ञा के बदले हुआ है, संज्ञा की जगह हुआ है। तो इस तरह से हम सर्वनाम सीख चुके हैं। सर्वनाम के रूप में प्रयुक्त होने वाले शब्द नीचे दिए हुए देखते हैं, जैसे कि मैं, हम, मेरा, हमारा, मुझे, हमें, मुझमें, मुझसे, मेरे लिए, हमसे, हमारे लिए। तू, तुम, तुम्हारा, आप, आपका, आपसे, आपको, तुम्हें, तुम्हारी, तुम्हारे, तेरे, तुझे। वह, वे, याद रखिए वह का बहुवचन वे होता है। वह, वे, उसे, उनका, उन्हें, उनसे, उसकी, उसका, उससे, उनकी, उनके। यह इसका बहुवचन ये होता है। यह, ये, इसे, इसको, इन्हें, इनका, इनसे, इनके लिए। उसके बाद है कौन, किसने, कुछ, कोई, किसी, कब, कैसे, किसको, किससे, क्या। जैसा, वैसा, स्वयं, आप, खुद, स्वतः। तो ये सारे सर्वनाम शब्द है। आगे देखते हैं, इतना जानिए। यहाँ पर कुछ संयुक्त संयुक्ताक्षर यानी कि जुड़े हुए अक्षरों के बारे में बात है। कुछ संयुक्ताक्षर ऐसे हैं जिनका विश्लेषण हम कभी कभार गलत करते हैं, जैसे कि सिद्ध शब्द है तो इसमें द और ध जुड़ा हुआ है, द आधा है और ध जुड़ा हुआ है, फिर भी हम दोहरा ध लगाते हैं, यानी कि एक ध आधा और एक पूरा ध लगाते हैं, जो कि गलत है। जबकि सिद्ध शब्द में द आधा और पूरा ध लगा हुआ होता है। ऐसी गलती दूर करने, शुद्ध उच्चारण करने एवं शुद्ध लेखन करने के लिए ऐसे ही कुछ संयुक्त अक्षर यहाँ पर दिए गए हैं जिनका हमें अध्ययन करना है, यानी कि सीखना है। उदाहरण के अनुसार अन्य शब्द अपनी किताब में से ढूंढकर भी आपको लिखने हैं, जैसे कि क और षटकोण का स, ये दोनों बनते हैं। क और ये षटकोण का स, ये मिलाकर बनता है क्ष, और शब्द होता है कक्षा, क्षमा, क्षत्रिय आदि। उसके बाद है ये वाला मिंडी वाला स और र, तो ये दोनों मिलकर बनते हैं श्र, श्रवण, श्रेष्ठ, श्री। ओके, ज और य ये अनुनासिक है, ये होता है अनुनासिक। ओके, तो ज और य मिलकर बनता है ज्ञ। ओके, इसीलिए जब हम डिक्शनरी के हिसाब से, हिंदी डिक्शनरी के या शब्दकोश के हिसाब से जाते हैं तो ज के बाद ज्ञ लिखा जाता है, याद रखिए, और क के बाद क्ष आता है। तो इस प्रकार से आपको लिखना है, ये अंत में नहीं आएंगे, दोनों अक्षर अंत में नहीं आते हैं। तो ज और य मिलकर बनता है ज्ञ, जिससे बनते हैं शब्द ज्ञान, विज्ञान, ज्ञानी, ओके, संज्ञान आदि। उसके बाद है त आधा और पूरा र, तो मिलते मिलकर बनते हैं त्र, त्रस्त, त्रिभुज आदि।
आधा क और र मिलकर बनता है क्र, तो क्रम, क्रिया आदि शब्द है। और भी शब्द मिल सकते हैं आपको कहानी में से और पुस्तक में से। आधा ट और र मिलकर बनता है ट्रक, जैसे राष्ट्र, ट्रक, और भी शब्द आपको मिल सकते हैं। द और व, आधा द और व मिलकर बनता है द्व, विद्वान, द्वार, द्वारपाल, द्वारिका आदि। द और ध मिलकर बनता है ध, जैसे युद्ध, प्रसिद्ध, शुद्ध आदि। द और द मिलकर बनता है द, तद्दन, राजगद्दी। ओके, तो इस प्रकार से हामिरुद्दीन, अस्पाकोद्दीन, इस प्रकार के शब्द आते हैं। तो द और द मिलकर द बनता है, तो ये ध्यान रखना है। द और म मिलकर, आधा द और पूरा म मिलकर बनता है म, पद्म, छद्म, इस प्रकार से पद्मनाभ आदि शब्द इसके बन सकते हैं। आधा ह और पूरा य मिलकर बनता है य, जैसे कि बाह्य, सह्य, ग्राह्य आदि। ह आधा और री मिलकर बनते हैं री, हृदय, अवहित। ओके, तो इस प्रकार से हमें लिखना है। कुछ शब्द इस प्रकार भी होते हैं, पूरा क आ यहाँ पर ये र जो है आधा आएगा और म तो बन जाता है कर्म। स आधा और च तो इससे बनेगा च, आश्चर्य, पश्चात आदि। ये दोबारा दिया हुआ है, यहाँ पर भी ये आधा र आएगा, ये भी आधा र आएगा, क और र आधा और फिर म, कर्म, ध और र आधा और फिर म तो धर्म। तो इस प्रकार से संयुक्ताक्षर का ध्यान रखना है। तो इस तरह से हम हमारी जो तीसरी इकाई है Samajhdar Nanhi, इसका Abhyas और Svadhyay सीख चुके और साथ ही साथ हमने भाषा सजता भी देख ली, सर्वनाम के बारे में परिचय प्राप्त किया और संयुक्ताक्षर के बारे में भी जाना। यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट में बताइए। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और यदि आपने मेरा channel study with PankajNadiya subscribe ना किया हो तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर ले ताकि आने वाली हर नई वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक गुड बाय।